गुड मॉर्निंग क्लास नाइन्थ के सभी स्टूडेंट। जैसा कि आप लोगों का आज Hindi का पीरियड है और संपूर्ण देश में फैले कोविड नाइन्टीन महामारी का प्रकोप पूरे विश्व में फैला हुआ है। ऐसे में आप घर पर रहें, मुख पर मास्क लगाएँ, मुख पे मास्क लगाए रखें, साबुन से बार बार हाथ धोते रहें, सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करते रहें। Hindi विषय में, Hindi विषय अब आपके लिए बेहद आसान हो गया है। जो हम लोग कोर्स ज़्यादा पढ़ते थे, अब बहुत चैप्टर Hindi विषय में काट दिए गए हैं, जो कि आपके सामने कुछ इस प्रकार से हैं। जैसा कि आप सभी देख रहे हैं, इसमें यहाँ पे Hindi विषय में पहले पाठ से गद्य खंड है। गद्य खंड में कुल आठ पाठ दिए गए हैं। तो आठ पाठ में से पूरे आठ पाठ अब आपको नहीं पढ़ने हैं। पहले पूरे पढ़े जाते थे, लेकिन अब आप लोगों को क्या-क्या पढ़ना है यहाँ पे दिया गया है। मैंने कट का निशान लगाया, लगा दिया है। जो जो भी पाठ कट गए हैं वो आपको नहीं पढ़ना है। तो इसमें पहला पाठ है आपका Munshi premchand का, जो कि है दो बैलों की कथा है, ये आपको पढ़ना है। दूसरा पाठ है राहुल सांकृत्यायन का ल्हासा की ओर, ये भी पाठ आपका पढ़, आप पढ़ेंगे। तीसरा पाठ श्यामाचरण दुबे का है उपभोक्तावाद की संस्कृति, ये पाठ आपका चैप्टर से हटा दिया गया है, इसको नहीं पढ़ना है। चौथा पाठ है जाबिर हुसैन का सांवले सपनों की याद, ये पाठ आपको पढ़ना है। और पांचवा पाठ है चपला देवी, नाना साहब की पुत्री देवी मैना को भस्म कर दिया गया, ये पाठ आपको नहीं पढ़ना है। छठा पाठ है हरिशंकर परसाई, प्रेमचंद के फटे जूते, ये पाठ आपको पढ़ना है। और सातवां और आठवां पाठ ये आपका काट दिया गया है। महा, महादेवी वर्मा का मेरे बचपन के दिन और हजारी प्रसाद द्विवेदी ये कुत्ता और एक मैना, ये दोनों पाठ आपके कट गए हैं। इसी प्रकार से काव्य खंड में भी नौवां पाठ है आपका कबीर दास का था, जो कि साखियाँ एवं शब्द कबीर दास का था। ये पाठ हम लोग पहले पढ़ते थे, अब यह जो है आपके कोर्स में काट दिया गया है, अब आपको नहीं पढ़ना है। दसवां पाठ है ललद्ध का वाख, ये पाठ आपको पढ़ना है। ग्यारहवां पाठ है रसखान का, ये भी आपको पढ़ना है। बारहवां पाठ है माखनलाल चतुर्वेदी का कैदी और कोकिला, ये भी पाठ आपको पढ़ना है। उसके बाद तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, ये चार पाठ इसमें से चैप्टर से हटा दिए गए हैं। तो चार पाठ का नाम है जैसे तेरहवां पाठ सुमित्रा नंदन पंत, ग्राम श्री। चौदहवां पाठ है केदारनाथ अग्रवाल, चंद्र गहना से लौटती बेर। पंद्रहवां है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, मेघ आए। सोलहवां पाठ है चंद्रकांत देवताले, यमराज की दिशा। ये चार पाठ आपके चैप्टर से हटा दिए गए हैं, इसको आपको नहीं पढ़ना है। तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह और उधर नौ, तो कुल मिला के काव्य खंड में आपका कुल पांच पाठ कट गया है, पांच चैप्टर कट गए हैं। अब आपको सिर्फ यही पढ़ने हैं। काव्य खंड में ललद्ध का पढ़ना है और दूसरा रसखान का पढ़ना है, माखनलाल चतुर्वेदी का पढ़ना है और राजेश जोशी का पढ़ना है। इसी प्रकार से गद्य खंड में Munshi premchand का आप पढ़ेंगे, राहुल सांकृत्यायन का पढ़ेंगे, चौथा पाठ जो है जाबिर हुसैन का पढ़ेंगे और पांचवा हरिशंकर परसाई का पढ़-, पढ़ेंगे। तो गद्य खंड में कुल, अ, चार पाठ इधर पढ़ेंगे और चार पाठ काव्य खंड में पढ़ेंगे। कुल टोटल आठ पाठ आपको पढ़ने हैं, जो कि पहले से गद्य और काव्य मिलाकर के कुल सत्रह पाठ थे। अब गद्य खंड और काव्य खंड दोनों मिलाकर के कुल आठ पाठ ही आपको पढ़ने हैं। इसलिए अब मन लगा के पढ़िए, ऑनलाइन पढ़ाई होगी, कोई दिक्कत नहीं है। तो आइए सबसे पहले हम लोग गद्य खंड से शुरुआत करते हैं। पहला पाठ जो कि है आपका Munshi premchand का दो बैलों ki katha, यही पाठ से हम लोग पढ़ना आरंभ करेंगे और एक एक पाठ पढ़ते चलेंगे, लिखवाते भी चलेंगे। आप लोग कॉपी भी बना लीजिए, कॉपी भी चेक करवाते रहेंगे। तो आइए हम लोग Munshi premchand के जीवनी के विषय में सबसे पहले पढ़ते हैं, फिर उनकी किस कहानी के विषय में हम लोग पढ़ेंगे, दो bailo ki katha। तो आइए सबसे पहले हम लोग महान कथाकार, गद्यकार, निबंधकार Munshi premchand के जीवन के विषय में पढ़ते हैं। तो यहाँ पे जैसा कि देख रहे हैं आप सभी, प्रेमचंद का जन्म सन 1880 में बनारस के लमही गांव में हुआ था। उनका मूल नाम धनपत राय था। प्रेमचंद का बचपन अभाव में बीता। शिक्षा बीए तक ही हो पाई। उन्होंने शिक्षा विभाग में नौकरी की, परंतु असहयोग आंदोलन में सक्रिय भाग लेने के लिए सरकारी नौकरी से त्यागपत्र दे दिया और लेखन कार्य के प्रति पूरी तरह से समर्पित हो गए। सन 1936 में इस महान कथाकार का देहांत हो गया। जैसा कि आप सभी जानते हैं, बहुत ज़्यादा दूर की बात नहीं है, अपने बनारस ही क्षेत्र के ये रहने वाले हैं। इनका जन्म सन 1880 में हुआ था और गांव का नाम लमही बताया गया। उनका मूल नाम, उनका बचपन का नाम, उनका मुख्य नाम जो है धनपत राय था। बाद में इनका नाम प्रेम Munshi premchand पड़ गया। और बताया जाता है कि इनका बचपन जो है बहुत अभाव में बीता, कहने का मतलब बहुत ही बहुत गरीबी में बीता।
तो और आगे बता रहे हैं कि इनकी जो है शिक्षा बीए तक ही हो पाई थी और उन्होंने शिक्षा विभाग में नौकरी भी की थी, नौकरी भी की थी, परंतु उस समय असहयोग आंदोलन में सक्रिय भाग लेने के लिए सरकारी नौकरी से उन्होंने त्याग पत्र दे दिया था। सरकारी नौकरी पा गए थे, लेकिन उन्होंने त्याग पत्र दे दिया और पुनः लेखन कार्य के प्रति पूरी तरह से समर्पित हो गए, क्योंकि इनकी लिखावट जो है बड़ी सुंदर थी और ये लिखते थे, महान गद्यकार, कथाकार, कहानीकार थे, इसलिए जो है ये लेखन कार्य, अपने लिखने के कार्य में पूरी तरह से जुट गए, सरकारी नौकरी को त्याग पत्र दे दिया और सन 1936 में इस महान कथाकार का देहांत हो गया। कहने का मतलब सन 1880 में इनका जन्म हुआ था और 1936 में इस महान कथाकार का देहांत हो गया। कुल मिला के छप्पन साल की उम्र में ये गुजर गए थे। तो आगे यहाँ पे देखें, बताया जा रहा है Munshi premchand की कहानियों के विषय में बताया गया है कि उन्होंने मुख्य प्रमुख कौन-कौन सी कहानी उपन्यास लिखे हैं, इसके विषय में पत्रिकाओं का संपादन भी इन्होंने किया है, वो बता रहे हैं। यहाँ पे देख रहे हैं जैसा कि दिया गया है, प्रेमचंद की कहानियाँ मानसरोवर के आठ भागों में संकलित है। प्रेम Munshi premchand की कहानी मानसरोवर जो है वह आठ भागों में संकलित है। कहने का मतलब मानसरोवर कहानी जो है इतनी बड़ी है, आठ भागों में संकलित है। और कुछ प्रमुख कहानियाँ इस प्रकार से हैं, जैसे सेवा सदन, प्रेमाश्रम, रंगभूमि, कायाकल्प, निर्मला, गबन, कर्मभूमि, गोदान उनके प्रमुख उपन्यास हैं। उन्होंने हंस, जागरण, माधुरी आदि पत्रिकाओं का संपादन भी किया। कथा साहित्य के अतिरिक्त Munshi premchand निबंध एवं अन्य प्रकार का गद्य लेखन भी प्रचुर मात्रा में किया। प्रेमचंद साहित्य को सामाजिक परिवर्तन का सशक्त माध्यम मानते थे। उन्होंने जिस गांव और शहर के परिवेश को देखा और जिया, उसकी अभिव्यक्ति उनके कथा साहित्य में मिलती है। किसानों और मजदूरों की दयनीय स्थिति, दलितों का शोषण, समाज में स्त्री की दुर्दशा, स्वाधीनता आंदोलन आदि उनकी रचनाओं के मूल विषय हैं। आगे बता रहे हैं, प्रेमचंद के कथा साहित्य का संसार बहुत व्यापक है। उसमें मनुष्य की मनुष्य ही नहीं, पशु पक्षियों को भी अद्भुत आत्मीयता मिली है। बड़ी सी बड़ी बातों को सरल भाषा में सीधे और संक्षेप में कहना Munshi premchand के लेखन की प्रमुख विशेषता है। उनकी भाषा सरल, सजीव एवं मुहावरेदार है तथा उन्होंने अरबी, फारसी, अंग्रेजी तथा प्रचलित शब्दों का प्रयोग कुशलतापूर्वक किया है। कहने का मतलब यह है कि Munshi premchand Hindi साहित्य को ही सामाजिक परिवर्तन का सशक्त माध्यम मानते थे। जो अपना Hindi साहित्य है इसको ही जो है सशक्त संपूर्ण जो है माध्यम मानते थे। और उन्होंने जिस गांव और शहर के परिवेश को देखा, जो गांव जैसा है, जिस जो शहर जैसा है, वो गांव और शहर को देखते हुए उन्होंने अपनी कहानी को लिखा, अपने निबंधों को लिखा, अपने उपन्यासों को लिखा। और उस, उन कहानियों में किसानों और मजदूरों की दयनीय स्थिति को देखकर, देखते हुए उन्होंने दलितों के प्रति शोषण देखते हुए उन्होंने अपनी कहानी में लिखा है। समाज में स्त्री की क्या दुर्दशा है, स्वाधीनता आंदोलन आदि उनकी रचनाओं के मूल विषय माने जाते हैं। प्रेमचंद की कथा साहित्य का संसार बहुत ही बड़ा है, व्यापक है। Munshi premchand की जो कथा साहित्य है ये बहुत ही बड़ा है। उन्होंने मनुष्य ही नहीं, उसमें मनुष्य ही नहीं पशु पक्षियों का भी जिक्र किया है उन्होंने अपनी कथा साहित्य में। बड़ी सी बड़ी बातों को सरल भाषा में सीधे और संक्षेप में कहना Munshi premchand के लेखन की प्रमुख विशेषता मानी जाती है। यानी बड़ी सी बड़ी बात हो उसको सरल और सीधे भाषा भाषा में संक्षेप में कहना Munshi premchand के लिए बहुत विशेष बात थी। और आगे बता रहे हैं कि उनकी भाषा बहुत ही सरल, सजीव एवं मुहावरेदार होती है। मुहावरेदार लोकोक्तियाँ उसमें भरी रहती हैं तथा उन्होंने अरबी, फारसी और अंग्रेजी के प्रचलित शब्दों का भी कुशलता प्रयोग प्रयोग किया है। अब हम लोग जिस कहानी को पढ़ पढ़ने चल रहे हैं वह है दो बैलों की कथा। दो बैलों की कथा किसके माध्यम से है इसके विषय में आप जान लीजिए। यहाँ पे दो बैलों की कथा दिया गया है, देखें। दो बैलों की कथा के माध्यम से प्रेमचंद ने कृषक समाज और पशुओं के भावात्मक संबंध का वर्णन किया है। इस कहानी में उन्होंने यह भी बताया है कि स्वतंत्रता सहज में नहीं मिलती, उनके लिए बार बार संघर्ष करना पड़ता है। इस प्रकार परोक्ष रूप से यह कहानी आज़ादी के आंदोलन की भावना से जुड़ी है। इसके साथ ही इस कहानी में प्रेमचंद ने पंचतंत्र और हितोपदेश की कथा परंपरा का उपयोग और विकास किया है। कहने का मतलब यह है कि Munshi premchand जो कहानी बताने चल रहे हैं दो बैलों की कथा, ये बताते हैं कि स्वतंत्रता सहज में नहीं मिलती है, यानी आज़ादी आसानी से नहीं मिलती है, उसके लिए बार बार संघर्ष करना पड़ता है। इस प्रकार से परोक्ष रूप से यह कहानी पूरी आज़ादी से, आज़ादी के लिए बताया गया है। कहने का भाव यह है कि यहाँ पे जो कहानी हम लोग पढ़ने चल रहे हैं दो बैलों की कथा, इसमें दो बैल हैं जिनका नाम हीरा और मोती बताया जाएगा। तो दो बैल अपने आज़ादी के लिए, अपने स्वतंत्रता के लिए किस प्रकार से संघर्ष करते हैं, क्या-क्या लड़ाइयाँ लेते हैं, ये कहानी में आपको मिलेगा। दो बैलों की कहानी की कथा अगले दिन मैं आपको सुनाऊँगा। आप लोग किताब लेके बैठें और जिससे पढ़ने में आसानी होगी। कहानी पूरी होने के पश्चात मैं आप सभी को प्रश्न अभ्यास भी करवाऊँगा। वो पीडीएफ के माध्यम से हो चाहे लिखवा करके हम आपको यहाँ पे लिखवा देंगे और आप लोग एक कॉपी बना लीजिए, उसमें आराम से लिखते चलिए, एक एक पार्ट पढ़ते चलेंगे और आप लोग लिखते चलिए। इस तरह से कहानी हमारी पूरी हो जाएगी। और ओके, thanks. आगे कल पढ़ाएंगे।